हेलो बच्चों, आज हम हिंदी में पाठ दस शेखचिल्ली पढ़ेंगे, जो यह एक हास्य कथा है। यह एक हास्य कथा है। शेखचिल्ली का अर्थ है एक कल्पित मूर्ख पात्र, यानी एक कल्पित मूर्ख व्यक्ति जो बैठे बैठे व्यर्थ ही बड़े बड़े मंसूबे बातें करता है या फिर बांधता रहता है। आइए आज हम ऐसे मूर्ख व्यक्ति के कहानी पढ़ेंगे जो इस पाठ में दिया गया है। तो आइए इस पाठ को हम पढ़ते हैं। शेखचिल्ली बड़ा मूर्ख था। वह जिस डाल पर बैठा था उसी डाल को काट रहा था। थोड़ी देर में एक यात्री उधर से गुजरा। उसने शेखचिल्ली को कहा, हमदर्दी से देखकर उसने कहा कि भाई दूसरी डाल पर हो जाओ, नहीं तो गिर जाओगे। सीख शेखचिल्ली को देखकर एक यात्री ने देखा कि वह डाल काट रहा है और जिस डाल को काट रहा है उसी डाल पर बैठा है। उसने हमदर्दी से यानी सहानुभूति से कहा कि भाई आप दूसरी डाल पर बैठ जाओ, नहीं तो गिर जाओगे। अभी शेखचिल्ली क्या बोलता है? वाह, मैं इतना भी नहीं जानता। शेखचिल्ली यह बोला, बड़े आए हो अकलमंद बनने। अकलमंद मीन्स बुद्धिमान। जाओ अपना काम करो, मैं गिर नहीं सकता। उसने क्या कहा शेखचिल्ली ने कि मैं नहीं गिरूंगा, आप अपना काम करो। यात्री अभी थोड़ी ही दूर गया था कि डाल कट गई। शेखचिल्ली धम्म से शरीर धरती पर आ गिरा। वह उठकर यात्री के पीछे भागा। उसका रास्ता रोककर वह बोला, तुम तो कोई बहुत बड़े ज्योतिषी मालूम होते हो, मैं तो सचमुच में गिर पड़ा। शेखचिल्ली ने क्या कहा कि आप तो कुछ जैसे ज्योतिषी ही मालूम पड़ते हो, जैसे शास्त्र के ज्ञाता हो, ज्ञानी हो, मैं तो सच में गिर गया। अब आगे आने वाली मुसीबत मुझे बताओ। शेखचिल्ली उसका रास्ता रोक लिया और वह बोलने लगा कि अब मेरे सामने क्या मुसीबत आएगी वह मुझे बताओ, जैसे मैं जिससे मैं बच सकूं। यात्री ने उसे बहुत समझाया कि मैं ज्योतिषी नहीं हूँ, कि मैं शास्त्र का कोई ज्ञाता नहीं हूँ। सीधी सी बात है कि तुम जिस डाल पर बैठे हो उसी डाल को काट रहे हो, गिरना तो स्वाभाविक ही था ना। शेखचिल्ली ना माना। वह उसका रास्ता रोके खड़ा रहा और बोला, जब तक मुझे तुम आगे की बात नहीं बताओगे मैं तुम्हें आगे जाने नहीं दूंगा। यात्री को मालूम हो गया कि यह कोई मूर्ख आदमी ही है। उसने अपना पीछा छुड़ाने के लिए एक धागा लिया। उसने शेखचिल्ली की बाईं कलाई पर बांध दिया। फिर उसने कहा, इस धागे को सावधानी से रखना, जब यह धागा टूट जाएगा तो समझ लेना कि तुम मर गए हो।
अभी शेखचिल्ली बहुत खुश हुआ। वह खुशी खुशी घर गया। उसका ख्याल था, उस, उसका ख्याल था कि न धागा टूटेगा और न मैं मरूँगा। उसने सावधानी भी बहुत रखी, लेकिन धागा कच्चा था। आखिर वह एक दिन टूट ही गया। उसके टूटते ही शेखचिल्ली को विश्वास हो गया कि अब मैं मर गया हूँ। उसी समय एक कब्र में जाकर शेखचिल्ली लेट गया। जब वह धागा टूट गया तो शेखचिल्ली अपने आप को मरा समझने लगा और एक कब्र में जाकर वह लेट गया। थोड़ी देर बाद में पुलिस का एक सिपाही उधर से गुजरा। वह गाँव से घी का एक टीन टीन मतलब एक कनस्तर ले जा रहा था। वह थक गया था। कब्र के पास से जाते हुए वह बोला, कोई मेरा घी का टीन शहर पहुँचा दे तो मैं उसे पचास पैसे दूँगा। पचास पैसे की बात सुनकर शेख चिल्ली शेखचिल्ली खुश हो गया। वह कब्र में पड़े पड़े ही बोला, साहब, पहुँचा तो देता, लेकिन मैं मर चुका हूँ। अभी शेखचिल्ली कब्र में लेटे लेटे वह बोला कि साहब, मैं आपका टीन तो पहुँचा देता, लेकिन मैं मर चुका हूँ। सिपाही ने देखा कि शेखचिल्ली कब्र में पड़ा है। सिपाही डांट कर बोला, चल उठ, कनस्टर न, चल उठ, कनस्तर नहीं तो हंटर से कमर सीधी कर दूँगा। मतलब उसने क्या कहा सिपाही ने, चल उठा कनस्तर, मेरा घी का कनस्तर उठाओ वरना मैं तुम्हारी कमर मार के सीधी कर दूँगा। बेवकूफ़, ऐसे भी कोई मरा करता है? शेखचिल्ली बेचारा कपड़ा झाड़ कर उठ बैठा। कनस्तर उठाकर सिपाही के आगे आगे वह चल पड़ा। ठंडी हवा चल रही थी। वह मन ही मन सोच रहा था, कनस्तर उठाने के पचास पैसे मिलेंगे, उनसे मैं अंडे खरीदूँगा, अंडों से बच्चे निकलेंगे, वे बड़े होकर और बच्चे देंगे। इस प्रकार मेरे पास बहुत सी मुर्गियाँ, मुर्गे और मुर्गियाँ हो जाएँगी। उन्हें बेचकर मैं बकरियाँ खरीदूँगा। बढ़ते बढ़ते उनका एक रेवड़ा बन जाएगा, यानी बकरियों का झुंड बन जाएगा। इस प्रकार मैं मालदार बन जाऊँगा। मेरा ब्याह होगा, बच्चे होंगे, बीबी खाना पकाएगी और बड़े लड़के को बुलाने के लिए भेजेगी। और लेकिन मैं जाने के बजाय सिर हिलाकर कहूँगा, उह हो, मैं नहीं आता। जो ही शेखचिल्ली ने सिर हिलाकर उह हु कहा, कनस्तर धरती पर गिर गया, घी मिट्टी में मिल गया। सिपाही ने गुस्से में आकर उसे दो हंटर लगाए और कहा, पागल के बच्चे, तूने तो मेरा घी ही नष्ट कर दिया, तूने तो मेरा घी ही बिगाड़ दिया।
शेखचिल्ली ने पीठ सहलाते हुए कहा, मैं सहलाते हुए कहा, तुम्हें अपने घी की पड़ी है, मेरा तो घर ही उजड़ गया, यानी मेरा जो सपना था वह बिगड़ गया। तो फिर इस तरह शेखचिल्ली ने अपने अकारण ही सिर पैर के योजनाएँ बनाकर कल्पना रची और उसने सपने में ही जो शादी, बीवी, बच्चे और अपने सपने टूटने का जो दुख उठाया, इस तरह हमारा यह पाठ यहीं समाप्त होता है। तो आज का वीडियो हम यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।